Patanjali Yoga Sutra, Patanjali Yoga Darshan। आज बात करूँगी किताब पतंजलि योग सूत्र के बारे में, जिसे पतंजलि योग दर्शन भी कहा जाता है। इसके सर्जक हैं महर्षि पतंजलि। विचारों का वहन और सर्जन एक सर्जन के विशेष गुण होते हैं, लेकिन जो विचार जीवन जीने का तरीका सिखाए, जीवन को उन्नत बनाने की पद्धतियाँ बताए, वह सर्जन एक उत्तम सर्जक से ही संभव हो सकता है। योग के बारे में कई प्रकार की द्विधाएँ एवं सोच फैली हुई है। कभी मात्र शारीरिक तो कभी मात्र आध्यात्मिकता की ही बात या विचार दर्शाए जाते हैं। लेकिन अगर आप एक बार इस किताब यानी महर्षि पतंजलि की लिखी पतंजलि योग सूत्र पढ़ेंगे तो आपको जीवन का गीता सार भी मिल सकता है। भगवत गीता में श्री कृष्ण ने योग के बारे में उपदेश दिया है। यही योग सांसारिक जीवन में उपयोगी बनाते हुए महर्षि पतंजलि ने सिर्फ एक सौ पंचानवे सूत्रों से समझाया है। महर्षि पतंजलि ने योग सूत्र के द्वारा उसे एक सुव्यवस्थित स्वरूप प्रदान किया। यह चार पदों या भागों में विभक्त है: समाधि पद, साधना पद, विभूति पद और कैवल्य पद। इन पदों में योग के उद्देश्य और उसके भिन्न भिन्न अंगों का विवेचन किया गया है। इसमें चित्त की भूमियां या वृत्तियां का भी विवेचन है। यह धार्मिक ग्रंथ माना जाता है, लेकिन इसका धर्म किसी देवता पर आधारित नहीं है। यह शारीरिक योग मुद्राओं का शास्त्र भी नहीं है। यह आत्मा और परमात्मा के योग या एकत्व के विषय में है और उसको प्राप्त करने के नियमों व उपायों के विषय में। यह अष्टांग योग भी कहलाता है, क्योंकि अष्ट अर्थात आठ अंगों में पतंजलि ने इसकी व्याख्या की है। ये आठ अंग है यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और समाधि। यम यानी कि आत्म संयम, स्व पर नियंत्रण। नियम यानी कि अनुशासन, आसन स्थिरता, प्राणायाम प्राण पर नियंत्रण, सांसों पर नियंत्रण, प्रत्याहार बहिर्मुख से अंतर्मुख की तरफ, धारणा चित्त को एक विषय पर केंद्रित करना, ध्यान एकाग्रता और समाधि शून्यावकाश चैतन्य स्वरूप आत्मा।
शरीर, मन और आत्मा का संतुलन एकात्म भाव योग से पाया जा सकता है। शरीर और मन से संबंधित वृत्तियों एवं उनके उपाय दर्शाए हैं इसमें। योग से शारीरिक स्वास्थ्य के साथ साथ मानसिक स्वास्थ्य का भी उपचार किया जा सकता है। Patanjali Yoga Sutra में मानव मन की कार्य प्रक्रिया का विश्लेषण और मानवीय चेतना के विविध स्तरों तथा आयामों का विवेचन किया गया है। महर्षि ने जिस विधियों का वर्णन किया है, उनसे मानव असीम क्षमताएँ और शक्तियाँ अर्जित कर सकता है। यह भारत की प्राचीन योग साधना पद्धति है। खास योग दिन के संयोग से ही आज इस किताब की समीक्षा दे रही हूँ। जैसे भागवत गीता जीवन में एक बार तो पढ़नी ही चाहिए, वैसे ही महर्षि पतंजलि जी के योग सूत्र का भी अभ्यास जीवन में एक बार तो करना ही चाहिए। जीवन में कई सारे बदलाव आ सकते हैं और कई सारी समस्याओं का उपाय भी मिल सकता है। भागवत गीता जीवन उपदेश और Patanjali Yoga Sutra जीवन संदेश देती है। जैसे मैंने पहले ही कहा, योग यानी कि शारीरिक स्वास्थ्य और आध्यात्म ही नहीं है। योग एक जीवन शैली है। Patanjali Yoga Sutra का नाम ही दर्शाता है कि ये सिर्फ़ सूत्र पर आधारित है, जिसका अनुवाद कई आध्यात्मिक गुरुओं ने किया है। कोशिश की है ज़्यादा उपदेश या आध्यात्मिकता से परे रहकर इस किताब के बारे में जो मैं जान पाई हूँ वह समझाने और बताने की। और इसी विश्वास से मैंने आज फिलोसॉफिकल बात को ज़्यादा स्पष्टीकरण से यहाँ कहा है। योग दर्शन यानी जीवन दर्शन।